Hello, good evening friends, welcome back to the channel. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो आज की डिनर रेसिपी है इंडिया की फेमस स्ट्रीट फूड pavbhaji. बहुत कम ऐसे इंसान होंगे जिसको pavbhaji पसंद नहीं होगी। pavbhaji का नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है। तो आज हम बहुत ही इजी तरीके से pavbhaji बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने फूल गोभी को काट कर पानी में नमक डालकर उसको गर्म होने के लिए रख दिया है, क्योंकि फूल गोभी में बहुत कीड़े होते हैं तो उसको अच्छे से साफ़ करना ज़रूरी है। फिर यहाँ मैंने दो आलू लिए हैं, उसकी पील ऑफ कर ली है। एक गाजर लिया है, उसकी भी पील ऑफ कर ली है और एक मीडियम साइज़ का बीटरूट लिया है और इसको भी हम पील ऑफ कर देंगे। अब हम सब सब्जियों को बड़ा बड़ा काट लेंगे। तो आज मैं बॉम्बे स्टाइल से pavbhaji बना रही हूँ। तो काफ़ी लोगों की कंप्लेन रहती है कि pavbhaji एक रस नहीं बनती है, उसमें से पानी अलग होता है। तो अगर आप इस तरह से भाजी बनाओगे तो आपकी भाजी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो अभी सब सब्जी को काटने के बाद हम उसको पानी में वॉश कर लेंगे। बीटरूट को काटना नहीं है, बीटरूट को हम पूरा ही बॉईल करेंगे। बीटरूट से हमारी भाजी का कलर बहुत अच्छा आएगा और बीटरूट की जो मिठास होती है उससे हमारी pavbhaji भी थोड़ी स्वीट बनेगी। तो अभी यहाँ टमाटर भी काट दिए हैं और अभी हमारे फूल गोभी भी अच्छे से वॉश हो गई है, तो उसको भी निकाल लेते हैं और फिर लगाते हैं हम सब सब्जियों की छोंक। तो उसके लिए यहाँ मैंने कुकर में दो बड़े चम्मच ऑयल लिया है। तो अभी सिर्फ ऑयल लेना है, जब हम दूसरी बार छोंक लगाएंगे तब हम साथ में बटर डालेंगे। तो यहाँ ऑयल को हल्का गुनगुना गर्म करना है, फिर इसमें हम जीरा डालेंगे, हींग डालेंगे और फिर दो चम्मच pavbhaji का मसाला डालेंगे। मसाला डालने के बाद हमें तुरंत इसको हिला देना है, मसाला बिल्कुल भी जलना नहीं चाहिए। और फिर तुरंत टमाटर डाल देंगे और फिर दस पंद्रह सेकंड जितना सोटे करेंगे और फिर सब सब्जियां डाल देंगे। तो यहाँ बीटरूट पूरा ही डाला है और जो भी फूल गोभी, गाजर, आलू जो भी है वो हम इसमें डाल देंगे। और फिर इसमें हम दो ग्लास पानी डालेंगे और चार से पाँच सीटी बजाकर उसको बॉईल करेंगे और स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे। तो जब तक सब्जी बॉईल हो रही है तब तक हम हमारी दूसरी प्रिपरेशन कर लेते हैं। लहसुन को छीन लेते हैं। तो भाजी में लहसुन की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रहती है, तो यहाँ मैंने पच्चीस से तीस कली जितना लहसुन को छीन लिया है। अब हम उसको कूटेंगे और उसकी पेस्ट बना देंगे।
और फिर उसके बाद प्याज को चॉप करेंगे। तो यहाँ मैंने एक छोटी और एक बड़ी प्याज ली है, इसको भी एकदम बारीक चॉप कर दिया है। तो हमें उसकी पेस्ट नहीं बनानी है, बारीक काटना है या फिर चॉपर से चॉप कर देना है। उसके बाद मैंने एक कैप्सिकम लिया है, उसको भी हम चॉप करेंगे। और फिर उसके बाद यहाँ मैंने दो टमाटर लिए हैं, तीन ऑलरेडी हमने आगे डाले हैं, तो यहाँ मैंने दो टमाटर लिए हैं और उसको भी हम बारीक चॉप कर देंगे। तो बस अभी हमारा चॉपिंग का काम हो गया है और देखो कुकर भी ठंडा हो गया है, सब्जी अच्छे से बॉईल हो गई है। तो सबसे पहले बीट रूट को निकाल देते हैं और सब सब्जी को स्मैश कर देते हैं। pavbhaji में जो ग्रेवी बनती है थिक वाली, वो आलू से ही बनती है, तो आलू की क्वांटिटी हमें दो से तीन रखनी ही है। तो अभी देख सकते हो आप कि हमारी भाजी अच्छे से स्मैश हो गई है। अब हम उसकी छौंक लगाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ कढ़ाई ली है, उसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल लिया है और फिर एक बड़ा चम्मच बटर डालेंगे। तो यहाँ बटर और ऑयल आधा आधा लेना है। आप सिर्फ बटर से एक करोगे तो बटर जलने का डर रहता है, तो उसमें थोड़ा ऑयल डालना ज़रूरी है। फिर दोनों को गर्म होने के बाद इसमें हम लहसुन की पेस्ट डालेंगे और फिर उसके बाद हम इसमें ऑनियन डाल देंगे और फिर उसको एक से दो मिनट सोटे करेंगे। प्याज को एक से दो मिनट सोटे करने के बाद इसमें हम कैप्सिकम डालेंगे और फिर इसमें हरी मटर डालेंगे। तो जो ये हरी मटर है वो अगले साल की है, मैंने जो फ्रोज़न की थी पूरे साल के लिए वो, तो अभी विंटर की सीज़न है तो अभी तो इजीली मिल जाती है, लेकिन देखो एक साल तक अभी ऐसी की ऐसी है, मटर बिल्कुल भी बिगड़ी नहीं है। तो फ्रोज़न कैसे करते हैं वो भी मैं आगे आपको बताऊँगी। और फिर मैंने टमाटर डाल दिए हैं। सबको अच्छे से मिक्स करना है और फिर हम उसमें थोड़े मसाले करेंगे और फिर उसको तीन से चार मिनट पकाएंगे। तो यहाँ स्वाद अनुसार नमक डालना है, हल्दी पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो यहाँ लाल मिर्च पाउडर में तीखा वाला ही डाल रही हूँ क्योंकि बीट से कलर आ जाएगा, तो कलर के लिए कश्मीरी पाउडर डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर यहाँ मैंने दो चम्मच pavbhaji मसाला डाला है और अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट डाली है। फिर इसमें एक चम्मच हम कसूरी मेथी को मसल कर डालेंगे। कसूरी मेथी pavbhaji में बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड्स, कभी ट्राई नहीं की है तो ज़रूर ट्राई करना। फिर अच्छे से सबको मिक्स करेंगे और तीन से चार मिनट ढककर उसको पकाएंगे ताकि प्याज, मटर, टमाटर, कैप्सिकम सब अच्छे से पक जाए। तो तीन से चार मिनट के बाद आप देख सकते हो कि ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें हम सब सब्जी डालेंगे और ज़रूरत अनुसार पानी डालेंगे।
तो फ्रेंड्स, जो मैंने मटर स्टोर किए थे वो मैंने ऐसे ही मटर छिलके कर दिए थे, ना ही मैंने उसको गर्म पानी में, ठंडे पानी में और ना ही मैंने उसको सिंपल पानी से वॉश किया था। बस हमें मटर को एयर टाइट कंटेनर में या फिर एयर टाइट बैग में स्टोर करके रखना है। और मटर को हमें निकालते टाइम ज़्यादा देर तक बाहर नहीं रखना है, तुरंत हमें जितने चाहिए उतने मटर लेकर बैग को या कंटेनर को वापस तुरंत ही फ्रिज में रख देना है। और हो सके तो छोटी छोटी बैग में ही मटर को स्टोर कीजिए ताकि हम जितना चाहे उतना छोटी बैग में से इजीली निकाल सके। तो फ्रेंड्स, आप लाइव देख सकते हो कि मेरे ये मटर एक साल से है, कुछ भी नहीं हुआ है, कलर भी एट it is है। और देखो हमारी भाजी भी अभी रेडी है, बस जितना ज़रूरत होगी उतना पानी डालेंगे। कलर भी बहुत अच्छा आया है और बहुत ही स्लिपरी बनी है, एकदम पानी बिल्कुल भी अलग नहीं हुआ है। फिर इसमें हम स्वाद अनुसार नींबू का रस डालेंगे, एक बड़ा चम्मच डाला है, ज़्यादा चाहिए तो आप फिर खाने के टाइम भी ले सकते हो। फिर हम उसको थोड़ी देर और पकाएंगे ताकि जो हमने पानी डाला है वो सब्जी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। और फिर हम इसमें धनिया और बटर से गार्निशिंग करेंगे। तो देखो हमारी भाजी रेडी है। तो ये भाजी गेस्ट के लिए भी बहुत अच्छा मेनू है, आप इसको फटाफट से बना के फ्री बैठ सकते हो। बच्चों के टिफ़िन के लिए भी है, बर्थडे पार्टी हो तो भी ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। और ये मेन बात ये है कि ये सबको पसंद भी होती है। तो बस अभी हमारी भाजी रेडी है। अब हम पाव को प्रिपेयर करते हैं। तो पाव भी आज हम थोड़ा मसाले स्टाइल में बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे यहाँ लंबे पाव मिलते हैं, तो मैंने दो पाव रखे हैं। फिर बीच में से दोनों पाव को काट देंगे और फिर एक पैन में हमें बटर लेना है, उसको अच्छे से मेल्ट करना है। फिर इसमें हम थोड़ा pavbhaji का मसाला डालेंगे और फिर इसमें थोड़ी भाजी डालेंगे और फिर इसमें हम पाव को रोस्ट करेंगे। तो हमारे pavbhaji के मसाला पाव भी रेडी हो जाएंगे। और भाजी में भी आपको और ज़्यादा डार्क कलर चाहिए तो आप सिंपल मिर्च की जगह कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ कीजिए या फिर थोड़ा फूड रेड कलर भी आप इसमें डाल सकते हो। वैसे बाहर जो भाजी मिलती है उसमें थोड़ा कलर तो रहता ही है, तो ये हमारा नेचुरल कलर आया है भाजी का। तो चलो फ्रेंड्स, आई होप ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी, ज़रूर ट्राई करना। फिर मिलती हूँ नए व्लॉग में, तब तक के लिए bye, take care, thank you.